हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। स्वागत है आपका मेरे YouTube channel the Saba treats में। आज मैं आपके साथ mutton Kaleji Masala बनाने की एक बेहतरीन रेसिपी शेयर करूंगी। बहुत ही अलग और चटपटा सा Kaleji Masala की ये रेसिपी है। इसे ईद उल अज़हा पे आप ज़रूर बनाइएगा, खाने में बेहद ही लजीज लगता है। ये जानने के लिए वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और हमेशा की तरह वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। पहले मैंने यहाँ आधा किलो mutton की कलेजी अच्छे से क्लीन करके ले लिया है। मीडियम साइज के प्याज और 2 मीडियम साइज के टमाटर को बारीक चॉप करके ले लेंगे। खड़े मसाले हैं जिनसे बघार लगाना है। 1 चम्मच जीरा, 3 लौंग, 2 छोटी इलायची, 1 बड़ी इलायची और 1 तेजपत्ता। पाउडर मसालों में मैंने 1 टेबलस्पून रोस्टेड जीरा, 1 टेबलस्पून तीखी वाली लाल मिर्च, 1 टेबलस्पून धनिया पाउडर, आधी टेबलस्पून हल्दी, 1 टेबलस्पून गरम मसाला, आधे टेबलस्पून चाट मसाला, 1 टेबलस्पून लहसुन अदरक का पेस्ट और नमक स्वाद अनुसार। कढ़ाई में 100 ml oil डालेंगे। मैं यहाँ सरसों का तेल यूज कर रही हूँ, आप कोई भी कुकिंग ऑयल यूज कर सकते हैं। जब गर्म हो जाए फिर इसमें 2 लाल मिर्च को फ्राई करके निकाल लेंगे। इसे कूट कर यूज करना है, बेहद लजीज टेस्ट होता है। चिली फ्लेक्स की जगह ऐसे फ्राई करके डालिएगा, बेहद लजीज हो जाएगा आपका Kaleji Masala. खड़े मसाले ऐड कर देंगे। मसाले क्रैकर हो जाएं फिर इसमें प्याज ऐड कर देंगे। प्याज का कलर थोड़ा चेंज होते ही इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट ऐड कर देंगे। लहसुन अदरक को अच्छे से 2 मिनट तक भूनने के बाद इसमें टमाटर ऐड कर देंगे। नमक स्वाद अनुसार ऐड कर देंगे। सारे पाउडर मसाले ऐड कर देंगे। मिनट के लिए कवर कर देंगे। 2 मिनट के बाद इसमें आधे कप पानी ऐड करेंगे, वरना मसाले जल जाएंगे।
पानी सूख चुका है, ऑयल सेपरेट हो गया है। अब थोड़ा थोड़ा क्रश करेंगे, मसाले स्मूथ हो जाएंगे ऐसा करने से। इसमें ऐड करेंगे 100 ग्राम फ्रेश दही। मसाला अच्छे से भुन चुका है, इसमें अब ऐड कर देंगे कलेजी। मसालों के साथ हाई फ्लेम पर ही कलेजी को अच्छे से भुनेंगे। फिर इसमें कुटी हुई लाल मिर्च ऐड करेंगे, अच्छे से मिक्स करके कवर कर देंगे। कवर करके 10 मिनट लो फ्लेम पर पकाएंगे। Kaleji Masala ऑलमोस्ट रेडी हो चुका है। इसमें अदरक, हरी मिर्च और धनिया की पत्तियों से गार्निश कर देंगे। ये इतना डिलीशियस होता है, आपने इससे पहले इतने मज़ेदार Kaleji Masala नहीं खाया होगा। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा।
Thank you for watching the Saba Treats. Please do like, subscribe and share. Also click the bell icon to get notified for my upcoming videos.